नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज अड़तीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन जो है वो बहुत से लोगों का क्वेश्चन हो सकता है। इनकी शादी हुई, दो महीने के बाद बहुत प्रॉब्लम आ गई, अभी ऐसी नौबत है कि बातें बहुत ज़्यादा बिगड़ गई हैं, बहुत ज़्यादा। और ये जानना चाहती हैं कि इस दरमियान, आज इस बात को चार साल हो गया है, इस दरमियान ये बहुत से लोगों के पास गई, बहुत से एस्ट्रोलॉजर्स के पास गई, उन, उन्होंने इनको कहा कि दस हज़ार का उपाय करो, बीस हज़ार का उपाय करो, ये यज्ञ करो, वो पूजा कराओ। इवन हर एक astrologer ने ये बात कहा। तो उन, उन कुछ का इन्होंने उपाय किया भी, कुछ का नहीं भी किया। तो इनको वो बातें समझ में नहीं आई, इनके कोई फ़ायदे नहीं दिखे। तो फिर लास्टली ये हमारे पास आई और ये बस सही जानना चाहती है कि क्या इनके हथेली पर बात है और कैसी रहेगी ज़िंदगी और ऐसा हुआ क्यों और आगे क्या ठीक होने के आसार हैं और क्या उपाय करें। तो ये वीडियो मैं आपको प्रत्यक्ष रूप से अभी उपाय दूंगा और ये उपाय को प्रूव करके दूंगा, फ़ायदा नहीं आया फिर बोलना। दूसरा चीज़, क्यों प्रॉब्लम थी, क्या गड़बड़ी थी, पूरी सही तरीके से डायग्नोसिस करूंगा। और ये वीडियो इतनी महत्वपूर्ण है ना कि अगर इस वीडियो को वैसी महिलाएं देख रही हैं जिनकी शादी नहीं हुई है तो उनको भी कुछ बहुत सी बातों का अवेयरनेस ज़रूर हो जाएगा। तो ये वीडियो पूरा देखें, पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें आप। तो आइए क्लोजअप पिक में चलते हैं और बड़े ही सुकून से इस वीडियो को आप देखें, क्योंकि बड़ी एलोबरेशन में मैं जाऊंगा और बड़े ही स्पष्टता के साथ चीज़ों को समझाऊंगा। सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप किसी भी ज्योतिष के पास ये सोच के जा रहे हैं या जा रही हैं कि इनके पास जाऊंगी तो मेरा सारा कष्ट हर आ, सारा कष्ट हर हो जाएगा, मतलब सारा कष्ट खत्म हो जाएगा, सारा कष्ट हर लिया जाएगा, तो ये आपकी बहुत ही गलत धारणा है। ये सोच के कभी ना जाए। किसी भी प्रकार का गुरु आपको प्रेरित और आपको मार्गदर्शन दे सकता है, इसके अलावा वो कुछ नहीं कर सकता। अगर इसके अलावा वो कुछ आपको एडिशनल उपाय बता रहा है या कुछ पूजा पाठ बता रहा है जो कि पैसे खर्च के लिए है, जो वो खुद से करेगा, तो दूसरे के द्वारा किया गया पूजा पाठ कभी सार्थक नहीं होता आपके ज़िंदगी पर। याद रखना इस चीज़ को। वो बात अलग है, आप घर का कुछ पूजा कराओ, घरवास कराओ, ये अलग चीज़ है। लेकिन मैं आपके जो लोग बोलते हैं ना कि शादी की ज़िंदगी ठीक नहीं, ये पूजा करा लो, पढ़ नहीं रहा बच्चा ये पूजा करा लो, आज आपको संतान नहीं हो रहा है तो ये पूजा करा लो, तो ये सब बेफजूल की दकियानूसे बातें हैं जिसका कोई भी मतलब आपके दैनिक ज़िंदगी पर नहीं पड़ता। ऐसा कुछ होता है ना तो मुझे एड्रेस बताओ, मैं जाऊंगा वहाँ, जितने पैसे खर्च करने बोलेंगे मैं करूँगा, लेकिन मेरे जीवन पर फ़ायदा होना चाहिए। एक मैं भी उससे मांगूंगा एक चीज़ कि मुझे एक ये भी दो कि मेरी ज़िंदगी पर फ़ायदा होना चाहिए।
और मैं जो उपाय देता हूँ कोई तारीफ अपनी नहीं कर रहा और किसी से मुझे प्रॉब्लम नहीं है। आप बोलते हैं मुझे, इसलिए मैं इस चीज़ को क्लियर करता हूँ। मैं जो उपाय देता हूँ ना उसको गलत साबित करके दिखाओ आप, एक रुपये खर्च हो जाए उस उपाय में फिर बोलो आप। तो ये कुछ घरेलू उपाय है। कुछ कंडीशंस में कुछ जैसे दिमाग बहुत शांत नहीं हो रहा, कुछ दिक्कतें चल रही, तो कुछ रत्न की आवश्यकता पड़ती है, वो नॉमिनल आप भी खरीद सकते हैं, नहीं तो खुद से भी इसको ठीक कर सकती हैं, वो बात अलग है। लेकिन ये जो चीज़ें ऐड हो जाती है ना कि ये पूजा कराने से संतान हो जाएगा, वो पूजा कराने से घर की स्थिति ठीक हो जाएगी, आपके वैवाहिक जीवन स्पेशली, या फिर आप टॉप करने लगोगे, तो ये चीज़ें बहुत गलत है। इसका मैं पूर्णतः विरोध करता हूँ और अगर आपके किसी के साथ ऐसा हुआ है तो ये विरोधजनक बात भी है। तो इनके साथ ऐसा क्यों हुआ, पहले तो इस चीज़ को आप समझें। ये जो चीज़ मैं अभी आपको समझाऊंगा ना, ये बड़े ही कंसेप्ट की बातें होंगी, तो बहुत ही सहजता के साथ चीज़ों को समझना है। देखो, मैंने इनको दो तीन चीज़ें कही, आ, इनके फैमिली मेंबर्स से हमारी बात हुई थी कि इनकी जो है ना बचपन से माइंड की स्थिति ठीक नहीं रही होगी, ये काफ़ी दबाव, मानसिक दबाव भी है और हार्ट लाइन में भी प्रॉब्लम है। इस केस में व्यक्ति स्टेबल दिमाग के नहीं रहते हैं, स्टेबिलिटी में प्रॉब्लम्स रहती है, कुछ चीज़ें ऐसी भी ज़िंदगी पर होती है जो ये नहीं करना चाहती। पहेली के समान इनका स्वभाव होता है और इस स्वभाव में आपका इनका थंब बहुत अच्छा दिखा दूंगा मैं, ये काफ़ी स्ट्रेंथ डाल रहा है, इसका मतलब काफ़ी गुस्सा वाला नेचर है। पहला चीज़, अगर आप मेरी रैंडमली वीडियो उठा के देखेंगे ना तो आपको दिखेगा कि मैं अगर इस ये लाइन या फिर आपकी माइंड रेखा की या हार्ट लाइन की ये अगर आपके जुपिटर तक जाती है ना, तो रैंडमली वीडियोस में भी मैं इस चीज़ का चर्चा कर चर्चा करते हुए नजर आता हूं कि आपको घरेलू ज़िंदगी में प्रॉब्लम होगी, आपके संबंध में प्रॉब्लम होगी, आपके इन लॉज से आपको प्रॉब्लम होगी, आपके ससुराल में आपके सास ससुर ननद से आपको तकलीफ होगा, आपको लोगों की बातें बर्दाश्त नहीं होगी, आपके अलग ही थॉट्स होंगे आपकी ज़िंदगी को जीने के। तो ये मैं रैंडमली अपने वीडियोज़ में भी चर्चा करता हूँ। तो मेरी वीडियो को जो भी व्यक्ति सहजता के साथ सुनते हैं वो कम से कम इस साइड इफेक्ट से तो बच जाएंगे, क्योंकि मैंने बहुत वीडियोस में इसका उपाय भी किया है। गोली मारिए उसको, आपने वो वीडियो नहीं देखा जाने दीजिए। अभी जो मैं आपको बताऊंगा ना, ये उपाय के साथ वीडियो है, इस बात का ध्यान रखना। तो वीडियो को स्किप करोगे नुकसान आपका है, हमारा कुछ नहीं है, क्योंकि फ्री का उपाय मिल रहा है, ले लो ले लो, ये कोई देने वाला धरती पे आपको नहीं मिलेगा, मैं दे रहा हूं और फायदा वाला उपाय दे रहा हूं, बस कर लेना। तो इनकी जो है ना ये वाली प्रॉब्लम भी थी जिनसे इनको अनबन की स्थिति रहती है, और सबसे बड़ी और मेजर प्रॉब्लम आपकी बृहस्पति में थी। तो तीनों ही कंडीशंस में क्या यज्ञ करने से ये लाइन मिट जाएगा, क्या यज्ञ करवाने से ये दिक्कतें ठीक हो जाएंगे, क्या यज्ञ करने से बृहस्पति में उभार आ जाएगा? ऐसा कभी होता है जो आज होगा? ऐसा कभी नहीं होता, ना ही ये आज होगा।
तो ये यूजलेस है आपकी ज़िंदगी पर। और मैंने एक चीज़ और बताया, जब भी मेरी इनसे फ़ोन पे बात हुई थी तो इनकी एज को मेरे द्वारा नहीं पूछा गया था। मैंने सिर्फ इतना कहा था, देखो ये मैं चमत्कार नहीं कर रहा हूँ, बस मैं एक आपको बता रहा हूँ क्योंकि मेरे अंदर से एक भावना है जो मैं इनको बोलूँ। ये कोई चमत्कार नहीं है, मैं लोगों से एज पूछता हूँ, वो पूछना भी ज़रूरी होता है। मैंने इनको कहा अगर इनकी आयु 35 से 38 वर्ष के बीच की है तो इनको बहुत बड़ी तकलीफ मिल रही है इनकी ज़िंदगी से, याद रखना। तो इन्होंने एग्जैक्टली कहा जी उसी के बीच की इनकी आयु है। देखो ये कोई चमत्कार नहीं है, ये कोई मैंने जादू टोना नहीं किया, ये बस एक राहु लाइन मुझे ना बहुत स्ट्रांग दिखी जो कि इनके तकरीबन चौंतीसवें पैंतीसवें साल की आयु में थी। ये इंसान को प्रॉब्लम्स करते, दैट्स वाई मैंने ये चीज़, इसलिए मैंने ये चीज़ इनको कहा। दूसरा, इसका कोई भी रीज़न नहीं था बोलने का, तो इसको एकदम ये मत आप प्रचार करने लगा कि गुरु जी तो चमत्कारी भी है, नहीं नहीं, ये कंट्रोवर्सी हमें नहीं चाहिए, मैं बस आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये इनकी जो है ना ये वाली प्रॉब्लम्स थी, इस, इसी एज में इनकी विवाह हुई थी, इसी एज में, और इसी के बाद इनकी तकलीफ शुरू हो गई थी। तो कभी कभार होता है ना, एक बहुत बड़ी चीज़ है कि जब भी आपकी नुकसान होता है या आपका फ़ायदा होता है, उसमें एक चीज़ कॉमन रहता है, आपका इन्वेस्टमेंट। तो इन्वेस्टमेंट ही तो ये है, ये क्या है? तो ये तीनों प्रॉब्लम्स का मैं अभी रेमेडी दूंगा। बस इस तीनों प्रॉब्लम्स की वजह से आपकी ज़िंदगी पर तकलीफ आई। एक तो आपकी स्वभाव स्टेबल नहीं है, दूसरी आपकी मानसिक दबाव भी है, तीसरी आपकी बृहस्पति में दिक्कत है, दो की वैवाहिक जीवन में नाना प्रकार के अड़चन को इंडिकेट करती है। अभी बात आती है ट्रस्ट की। देखिए मैं आपको एक बात और क्लियर करना चाहूँगा, आपकी परेशानी से मैं भली भांति अवगत हूँ। मैं इस दर्द को, इवन आपके दर्द को या आपके पारिवारिक घर में जो कला कचकच हो रही होगी, इस बात को लेकर जो आपके माता पिता, आपके भाई बहन में जो दर्द होगा, उस चीज़ से मैं बहुत ज़्यादा अवगत हूँ, क्योंकि मैं भी एक फैमिली मैन हूँ। तो ये प्रॉब्लम्स बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स है आपके ज़िंदगी पर जिसको आप फेस कर रही हैं। तो मेरी एक सहानुभूति है और मैं ईश्वर से हमेशा ही ये दुआ करूँगा कि मेरे सारे शब्द जो भी आपके द्वारा बोले जाए वो आपके ज़िंदगी पर लग जाए और आपकी ज़िंदगी ठीक हो जाए। ये हो गई एक इंसानियत की भावना। अब आते हैं थोड़ा लॉजिकल पर। तो इंसानियत की भावना भी मेरे अंदर है आपको लेके, मैं ज़रूर चाहूँगा कि आपकी ज़िंदगी ठीक हो जाए, आपकी ज़िंदगी इवन बहुत अच्छी बीते। अब थोड़ा लॉजिकल बात पर चर्चा कर लेते हैं कि देखिए एक गुरु मार्गदर्शक होता है, तो इसके रिगार्डिंग जो भी चीज़ मैं आपको बोलूँगा, मेरे शब्द बाय शब्द का फॉलो करना, अगर आपको बेनिफिट लेना है तो, अगर नहीं लेना है तो फिर इसका कोई भी बात नहीं है, फिर तो वीडियो देख लेना, एक बार देखो, हज़ार बार देखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब तक आप उपाय नहीं करोगे तब तक आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी बेनिफिट देखने को नहीं मिलेंगे। तो सबसे बड़ा और सबसे इफेक्टिव उपाय, आप बृहस्पति भगवान को पकड़ लीजिए। अगर इस सूरत में आप नॉनवेज का सेवन करते हैं तो उसको छोड़ दीजिए, कंप्लीटली छोड़ दीजिए।
दूसरा, आप बृहस्पति भगवान का पूजा करना शुरू कर दीजिए, वही आपके नैया को पार लगाएँगे। लेकिन यहाँ पर एक कंसेप्ट और है कि किसी भी चीज़ को पाने के लिए तपस्या करना पड़ता है, तो ट्रस्ट रखना बहुत ज़रूरी है। विदाउट ट्रस्ट आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो सबसे पहला व्रत कथा ये प्रारंभ करें आप बृहस्पतिवार के दिन। दूसरा, आपकी जो माइंड रेखा, आपकी जो हार्ट लाइन पर डिस्ट्रैक्शंस है, तो आपको थोड़ा ना लाइटली लेना है चीज़ों को, दिल पर नहीं लेना है। क्या है ना, कभी-कभी कुछ चीज़ें आप दिल पर ले लो, आपको उसके रिगार्डिंग तुरंत ही परेशानी आ जाएगी, गुस्सा आक्रोश तुरंत ही आ जाता है। तो इसके लिए दूसरा चीज़ करना है, मेडिटेशन का सहारा लेना है। और जब इंसान अंदर से कमज़ोर होते हैं ना, तब भी उनको गुस्सा आता है, या जब बहुत स्ट्रांग होते हैं तब भी उनको गुस्सा आता है। तो इस दोनों ही सूरत में आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। ये नित्य दिन होना चाहिए आपकी ज़िंदगी पर। क्या करना है आपको? पहला चीज़, आपको बृहस्पतिवार का व्रत कथा करना है। दूसरा, आपको गुस्सा पर नियंत्रण रखना है, ज़्यादा सोचना नहीं है बातों को, और सब कुछ आपके अकॉर्डिंग चले आपकी ज़िंदगी पर, ये कभी भी कहीं पर भी ज़रूरी नहीं है। एंड थर्ड वन, आप सबसे इफेक्टिव उपाय है, आपको रोजाना सूर्य को जल देना है। ये आपके हिम्मत को दर्शाता है। और सूर्य की तेज को आप देखिए, अगर आप उनकी आराधना करते हैं और उनका आशीर्वाद आपके ऊपर हो जाता है, देखो आपके ऊपर जब भी आशीर्वाद होगा जब आप उनका काम बहुत ही ईमानदारी या उनके सेवा या उनका आराधना बहुत ही ईमानदारी से करोगे। विदाउट एनी ईमानदारी, सॉरी, बिना ईमानदारी के आपकी ज़िंदगी पर वो फलित नहीं होगा। तो वो चीज़ आपको करना है, आपको ईमानदारी से सूर्य को जल देना है, आपको ईमानदारी से बृहस्पतिवार का कथा करना है, आपको ईमानदारी से कम सोचना है, आपको पैनिक कम होना है, गुस्सा कम करना है। इस केस में थोड़ा नियंत्रण करना आपके लिए पॉसिबल नहीं होगा, तो मेडिटेशन का सहारा लें। थर्ड वन काम करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, और एक काम, एक मोती आप पहन सकती हैं, साउथ सी पर्ल आप सोमवार के दिन धारण करें, आपकी ज़िंदगी कंप्लीटली बदल जाएगी। लेकिन ये जो उपाय मेरे द्वारा दिया गया है, इसको बड़े ईमानदारी से आपको करना पड़ेगा। एक भी दिन स्किप नहीं होना चाहिए, एक भी दिन ये एक्सक्यूज़ नहीं मिलना चाहिए हमें कि आज मैं भूल गई, आज मैं सोई रह गई। अगर ये एक भी दिन आपका स्किप होता है, अगर आपके मन में ये एक, एक परसेंट भी फीलिंग आ जाती है कि मैंने एक महीना कर लिया, मुझे तो कुछ हुआ ही नहीं, क्या फ़ायदा करने का, तो आप ये, आपके ज़िंदगी पर यह फलित नहीं होगा। क्योंकि पहले के आप सुनते होंगे, पहले के जो ज़माने थे, ये सतयुग की बात कर रहा हूँ या उससे पहले के भी युग की बात कर रहा हूँ, तो लोग एक पैर पर तपस्या करते थे बहुत दिन। वो ये नहीं सोचते थे कि मुझे कब मिलेगा, वो बस ये सोचते थे कि मुझे लेना है और मुझे आस्था रखना है। तो आपको आस्था रखना पड़ेगा। ये मैं श्योर हूँ कि आपको बहुत जल्दी फल मिल जाएगा, लेकिन इस चीज़ के लिए मैं आपको अवेयर ज़रूर कर रहा हूँ कि ये सोच के मत करना कि एक महीना कर लिया छोड़ दूंगी फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। ये आपके ज़िंदगी का लाइफ टाइम पार्ट होना चाहिए।
आपके ज़िंदगी पर इस चीज़ को आपको लाइफ टाइम करना है, तभी आपके सारे कलेश दूर होंगे। तो ये इफेक्टिव उपाय जिसके भी वैवाहिक जीवन में दिक्कतें चल रही हैं, जो भी इस मामले में परेशान है, अपने घरेलू ज़िंदगी से परेशान है और उनको ऐसा लग रहा है कि मेरे लाइफ पर कुछ भी स्टेबल नहीं है, मेरी पारिवारिक दृष्टिकोण से स्थितियाँ बहुत ख़राब है, वो सभी इस उपाय को कर सकते हैं। और इसमें आपके एक रुपये खर्च नहीं होने। अब कुछ लोग बोलते हैं, जैसे एक कमेंट्स था हमारे चैनल पर कि ये आपके लिए भी सटीक हो, ये आपके जानकारी के लिए भी मैं आपको बता दूं कि गुरुजी महादेव को जल देने के अलावा कुछ और उपाय बताइए राहु रेखा के लिए। ये पता नहीं किनका कमेंट था, मैं तो इसको इस पर वीडियो करने ही वाला हूँ। एक शॉर्ट विवरण मैं आपको दे देता हूँ। देखिए उपाय तो मैं आपको हजारों दे दूँ, इसमें कौन सी बड़ी बात है। जब बुक पढ़ के ही उपाय देना है तो कोई भी दे सकता है, ये मैं आपको सच्चाई बोल रहा हूँ। तो उपाय तो मैं आपको हजारों दे दूं, लेकिन मैं वो उपाय देता हूं जो आपकी ज़िंदगी पर फ़ायदा आएगा। समझने का प्रयास करिएगा, आप उसको तो ईमानदारी से करें। जब आप ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इसका इसका मतलब है कि आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने एक महीना किया या एक साल किया, मुझे फ़ायदा नहीं हो रहा, मैं दूसरा करूंगी। ऐसा कभी होता है क्या? मेरे ख्याल से सब ईश्वर एक है, आपको कोई भी चीज़ ट्रस्ट से करना होता है, आपको उसका बेनिफिट आता है। तो उपाय के लिए आप मत भागो, जो मैं बोल रहा हूँ उसको करो, ये इफेक्टिव है तभी मैं बोल रहा हूँ, नहीं तो मुझे नहीं पता था कि मैं ग्लोबली इस बात को बोलूँ। बहुत कम लोग ही उपाय बोलते हैं। अगर मैं कुछ उपाय आपको बोल रहा हूँ ना, इसके कभी भी कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखने को मिले हैं और इसके हमेशा इफेक्ट देखने को मिले हैं, इसलिए इस बात को सदैव ध्यान रखें। तो ये इनके लिए कुछ उपाय था। अभी इनके आगे की ज़िंदगी के विषय में आपको बताना चाहूँगा। देखिए आपकी जो टेंशन लाइफ पर है, चलिए कुछ खुश हो जाइए आप। आपकी भाग्य रेखा बहुत ज़बरदस्त है और आपकी आगे एक नॉर्मल प्रॉब्लम्स आपकी ज़िंदगी पर हैं जो कि आपकी फोर्टी ईयर्स में मुझे दिख रहे हैं। उसके बाद से हल्की हल्की प्रगति का योग है, फोर्टी टू में भी बड़ी प्रगति का योग है, उसके बाद से ज़िंदगी बड़ी मस्त सी आपकी चल रही है, बड़ी मस्त सी ज़िंदगी चल रही है। तो इसमें कोई डाउट नहीं है, ज़िंदगी आपकी अच्छी चलेगी, चीज़ें बहुत ठीक हो सकती हैं, लेकिन आपको वो जो मैंने बताया उसको प्रयास करने की आपको काफ़ी आवश्यकता है। बाकी फेट लाइन आपकी काफ़ी अच्छी, अच्छे घर से आपको कोई दिक्कत तो होगा नहीं। और ये नौकरी के लिए भी इनका एक प्रश्न था, तो देखो जब भी आप मेहनत करोगे तभी आपकी सफलता मिलेगी, चाहे आपके हथेली पर कितने ही अच्छे योग क्यों ना बने हो। तो आपकी सूर्य रेखा बहुत अच्छी है, एलिजिबल तो है, अगर आप नौकरी के लिए प्रयास करेंगे तो आपको हो जाएगा, कंप्लीटली हो जाएगा। और आपकी स्ट्रांग आपकी जीवन रेखा, माइंड रेखा पर तो विशेष दबाव नहीं है, दबाव तो आपने झेला ही अपनी ज़िंदगी पर, पैंतीसवें छत्तीसवें में तो बड़ी दबाव आप झेली। अभी जो आपकी अड़तीस साल की चल रही है, माइंड रेखा स्मूथ ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है माइंड रेखा से। हार्ट लाइन पे प्रॉब्लम्स है तो इसके लिए थोड़ा सा तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। बाकी विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, लेकिन बृहस्पति बहुत तंग थी, तो इस केस में प्रॉब्लम रहती है। और सबसे दुख की बात क्या है ना कि इस बृहस्पति को सपोर्ट करने के लिए ना कोई इंडिकेशंस भी यहाँ पर नहीं बने, ये एक सबसे दुख की बात है। तो इस केस में प्रॉब्लम्स आती हैं पारिवारिक मामले में, तो कोई कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेना। आपको जो मैंने उपाय बताया उसको आप करिए, आपकी चीज़ें ठीक रहेंगी।
तो ये इनके कुछ प्रश्न थे जिसका मैंने उत्तर किया। जो मेजर प्रश्न था वो तो इनका यही था। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा। तो ये अभी इनका मैं दूसरा पिक दिखाना चाहूँगा। तो इनकी हथेली रेक्टेंगल है, तो ये ज़िद्दी किस्म के इंसान है। मूलतः ग्रहों में स्ट्रेंथ है तो राज्यों की प्राप्ति तो है, ज़िंदगी अच्छी ही बीतेगी, चाहे आप की लाइफ पर कितनी बड़ी भी प्रॉब्लम्स क्यों ना आ जाए, ये मस्त है। और फिर देखो आपके हथेली पर स्ट्रांग आपकी इच्छा शक्ति, तर्क शक्ति भी प्रबल। और इसी थंब के विषय में बोल रहा था ना कि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गया आपका थंब। इस केस में इंसान सुनता ही नहीं है जल्दी, बहुत जल्दी किस्म का होता है, बहुत एक्सेस जिद्दी किस्म के इंसान होते हैं। तो देखो जिद में रह के सब काम करना भी उचित नहीं है, थोड़ा सा आपको चीज़ों को समझ के चलना पड़ता है। तो जिद को छोड़िए और रियल लाइफ में आइए। आप खुद भी इस चीज़ों को ठीक कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। बस गुस्सा को आपके अंदर से आपको निकालना पड़ेगा और जो उपाय मैंने दिया उसको करना पड़ेगा। और आपकी देखो तो कुछ अंदर से हल्की फुल्की कमजोरी से दिख रही है, बाकी यवा करती है, जब भी आपको सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगा। डिज़ायर्स के बहुत ही अच्छे योग है तो व्यक्ति बहुत डिज़ायरेबल होते हैं। बाकी थंब काफ़ी स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। अगर आपकी बृहस्पति तंग हो और आपका थंब स्ट्रांग हो जाए फिर तो बड़ी प्रॉब्लम है ज़िंदगी पर, बड़ी प्रॉब्लम है। एक तो आप अज्ञानी होते हैं, दूसरी आप बातों को समझना नहीं चाहते। तो इस चीज़ों को आप बहुत ही आराम से दूर कर सकते हैं चीज़ों को समझ के, एक अच्छे गुरु के मार्गदर्शन पर चल के। चलिए, तो ये इनके आ, कुछ प्लैनेट्स के विषय में बातें थी अभी, सॉरी इनके थंब के विषय में बातें थी। अभी इनके फिंगर पे चलता हूँ मैं, तो ये इनका पिक क्लियर ही है, दिख ही रहा है हमें। तो समझदारी की लूप काफ़ी अच्छी है, अगर आप बातों को समझना चाहेंगे तो समझ पाएंगे। गुस्से में थोड़ी रूड हो जाती हैं, ज़्यादा लोगों से घुलती मिलती नहीं है, बाकी खड़ी लाइन से तो आपके अंदर अच्छाई भी है। अगर आप इसको पहचानने का प्रयास करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए, इसमें कोई डाउट नहीं है। बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी व्यक्ति बहुत हिम्मती, कैलकुलेटिव तरीके से अपने ज़िंदगी को जीते ही हैं, जीते ही हैं ये। दूसरी बुध फिंगर छोटी तो निर्णय थोड़े से गड़बड़ लिए जाते हैं अपने ज़िंदगी को लेकर, तो निर्णय को सोच समझ के लेने की आवश्यकता है। बाकी फिंगर खड़ी है, लंबी है, इस केस में व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल होते हैं, तो इस चीज़ को सोचना भी है, समझना भी है, क्या बताने का मैं प्रयास कर रहा हूँ, चीज़ों को समझना है, आपके भलाई के लिए बता रहा हूँ। यहाँ से देखो तो बृहस्पति बहुत तंग, बहुत गड़बड़, एक्सेस, तो ये पारिवारिक समस्याएं तो रहती हैं। अगर यही कंडीशंस आपके हथेली पर, आपके हस्बैंड के हथेली पर भी हुआ तो बहुत दुखी होकर मुझे ये बात कहना पड़ रहा है कि आपकी वैवाहिक जीवन में बहुत दिक्कतें रहेंगी, चल भी रही है, आगे भी चलती रहेंगी। लेकिन जो मैंने उपाय बताया है उसके, उसके लिए एक होप है, एक होप सा मुझे दिख रहा है और आपको भी मैं दिखा रहा हूँ, वो करो, बेनिफिट रहेगा आपके लिए। बाकी देना ना देना तो हमारे हाथ में नहीं है, वो तो ईश्वर के हाथ में है। ये वाली लाइंस आपको प्रॉब्लम करती है। बृहस्पति की तंग अवस्था आपको थोड़ा निराशावादी, परेशान, आपकी बहुत सी प्रॉब्लम्स को भी इंडिकेट करती है आपके ज़िंदगी पर।
फिर कुछ लाइन्स है नॉर्मल परोपकारी के, तो एक स्क्वायर सब बन भी रहा है फिलहाल, तो इसमें कोई डेवलपमेंट नहीं है, तो फिलहाल इसकी कोई चर्चा नहीं। बाकी यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है। फेट लाइन ज़िंदगी के लास्ट तक है, ये एक बहुत खुशी की बात है। चीज़ें ठीक होने के बहुत ही अच्छे आसार हैं। और बाकी कुछ आपकी लाइन ऑफ एजुकेशन है तो दिमाग की तो ठीक है, लेकिन थोड़ा कमज़ोर अवस्था में इस केस में कभी कभार इंसान पैनिक भी होता है। यात्राएं बड़ी बड़ी सी दिख रही हैं, पैतृक संपत्ति या पति की संपत्ति या पिता के संपत्ति के साथ। सूर्य रेखा अच्छी बन रही है, अगर आप प्रयास करें तो आपको नौकरी भी मिलेगी। और आपकी फिलहाल तो प्रॉपर्टी के योग में अभी बहुत अच्छी डेवलपमेंट नहीं है, यहाँ पर से कुछ आपकी पचासवें वर्ष के बाद है तो आपके भाग्य से तरक्की आपके घर में या स्वयं का अगर आप कुछ कार्य करेंगे तो आपको होगा। बाकी सन मरकरी आपकी बहुत अच्छी है, स्ट्रांग आपकी सूर्य स्ट्रांग आपकी मरकरी बुध रेखा आपके हथेली पर अच्छी है। इस केस में व्यक्ति समझदार होते हैं, अगर समझदारी से काम को करना चाहे तो आप बहुत ही आराम से कर पाएंगे। और दूसरी देखो तो मंगल स्ट्रांग मंगल है, कुछ कोर्ट कचहरी के लफड़े की तरफ तो इंडिकेट कर ही रही थी। बाकी दोनों ही मंगल आपका अच्छा एनर्जेटिक है, तो एनर्जी यहाँ ज़्यादा हो गया, पराक्रमी ज़्यादा हो गई, बृहस्पति गड़बड़ हो गया, तो गलत डिसीजन भी ऐसे लोगों से लिए जाते हैं। तो निर्णय को सोच समझ के लेने की आपको आवश्यकता है, ये काफ़ी ज़रूरी है आपके लिए। फिर देखो इनकी चंद्रमा स्ट्रांग चंद्रमा है, यात्राएं बहुत सी दिख रही हैं आपकी ज़िंदगी पर, इस केस में यात्राएं तो होती ही होती, यात्राएं तो रहेंगी आपकी। और बाकी केतु पर्वत पर भी कुछ यात्राएं हैं जो कि जीवन के लास्ट पीरियड में भी दिख रही है हमें। शुक्र बढ़िया है आपका, इसका मैं थोड़ा परिचय आपको करा दूं। चंद्रमा इनका ठीक है, मध्यम स्तरीय है, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं पैसे की फ्लो जिंदगी पे अच्छी रहती है, अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाते हैं। साथ साथ अगर खाने से पानी से जुड़ा हुआ कार्य तो आपको बेनिफिट होता है। शुक्र की पोर्शन बहुत ज़्यादा अच्छी है, बहुत ज़्यादा इवन और स्ट्रांग आपकी सुख सूर्य शुक्र रेखा आपके हथेली पर मौजूद है और कुछ लग्जरी के मध्यम स्तरीय सुख मिल रही है। शुक्र बढ़िया है तो हस्बैंड केयरिंग होते हैं, लेकिन आपके बृहस्पति इतनी डैमेज थी और आप में राहु के समय में आपका शादी हुआ है, तो ये एक बड़ी समस्या वाली बात थी। तो अब इसको ठीक करना है, बृहस्पति को ठीक करना है, इसको ठीक करना है। तो बस जो मैंने आपको उपाय बताया, इसके अलावा मेरे पास कोई उपाय नहीं है और दुनिया में इससे बड़ा उपाय आपको कोई नहीं दे सकता, क्योंकि आपको कर्म करना पड़ेगा। शुक्र बढ़िया है, बाकी कुछ लग्जरी के लाइंस भी हैं वो ठीक ठाक दिख रहे हैं हमें। अगर आपकी ज़िंदगी ठीक होती है, अगर आपके प्रयासों से आप कुछ चीज़ों पर नियंत्रण रखती हैं तो, तो आप की ज़िंदगी आगे अच्छी रहेगी। फिर देखिए इनकी मंगल, तो स्ट्रांग मंगल है आपकी, आपकी पराक्रम बहुत अच्छी, मंगल रेखा अच्छी, जल्दी किसी प्रकार के स्वास्थ्य की परेशानी नहीं होती, जबरदस्त जीवन रेखा मंगल रेखा भी है, आयु दीर्घायु है। ये एक टेंशन था आपके चौंतीसवें पैंतीसवें में, बड़ी टेंशन थी, और उसके पहले की प्रोग्रेस लाइन थी, लेकिन राहु लाइन भी कंप्लीटली था, मानसिक दबाव बचपन से ही रहा, तो पहेली जैसा आपका नेचर रहा है हमेशा से, गुस्सैल नेचर आपका रहा है हमेशा से। और अभी एक जो है प्रगति का योग आपके बयालीसवें वर्ष के राउंड का मैं देख रहा हूँ, इस केस में आपको प्रगति मिलने के बहुत ही अच्छे आसार हैं। और एक चालीसवें वर्ष में भी एक नॉमिनल से दिक्कत आपकी दिख रही है हमें, ये फोर्टी ईयर्स की है, तो यहाँ पर थोड़ा संभलना है, जो उपाय दिया उसको आप करो। बाकी आपकी फिर जीवन रेखा अच्छी है तो फोर्टी टू के बाद ज़िंदगी स्मूथ हो जाएगी। बचपन से ये फेट लाइन मोटी थी तो भाग्य का साथ तो नहीं मिला होगा। छत्तीस के बाद थोड़ी पतली भी थी, आगे आपकी पतली चल रही है, एक मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग है और ज़िंदगी के लास्ट में फेट लाइन आपकी अच्छी बनी हुई है, तो भाग्य का साथ है, खाने पीने की दिक्कत नहीं होगी आपको।
टूटी टूटी बुद्ध रेखा है तो हल्की फुल्की स्वास्थ्य की परेशानी हो सकती है, पैसे जमा करने में दिक्कतें होती है, इरिटेशंस के बहुत ज़्यादा लाइन्स है, तो व्यक्ति बहुत इरिटेट होते हैं, तो इरिटेट होने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। जो उपाय मैंने आपको दे दिया वो करो, बेनिफिट रहेगा आपके लिए। तो ये था पूर्णतः विश्लेषण इनके हथेली का। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।